फिल्म की शुरुआत में हमें 2092 का सीन दिखाया जाता है, जहां पृथ्वी की हालत काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुकी है, इसलिए लोगों को सांस लेने के लिए भी मास्क लगाना पड़ता है। लेकिन तब भी पृथ्वी ज़्यादा समय तक रहने लायक नहीं रहेगी, क्योंकि कुछ ही सालों में इसका अस्तित्व खत्म हो जाएगा। इसलिए इंसानों ने इस खतरे से बचने के लिए आकाश में एक स्पेस स्टेशन बनाया है, जो बिल्कुल पृथ्वी के वातावरण जैसा है। वहाँ इंसान पृथ्वी की तरह ही अपना गुजर बसर करते हैं, पर उसे बनाने में इंसानों ने पृथ्वी के बचे हुए सारे रिसोर्सेज का प्रयोग कर लिया, जिससे पृथ्वी की हालत और ज़्यादा खराब हो गई। साथ ही उस स्पेस स्टेशन में रहना आम इंसानों के बस की बात नहीं, क्योंकि जिनके पास भी पैसा था वो लोग वहाँ रहने चले गए, लेकिन गरीब लोग अब भी पृथ्वी पर रहने पर मजबूर हो गए। फिर हम जेम्स नाम के आदमी को देखते हैं, जिसने ये स्पेस स्टेशन बनाया है। वो कुछ रिपोर्टर्स को इंटरव्यू देते हुए कहता है कि मैंने एक नई टेक्नोलॉजी का निर्माण किया है, जिसकी मदद से स्पेस स्टेशन में रह रहे सारे लोग मार्स पर भी रह सकेंगे, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी मार्स को बिल्कुल पृथ्वी की तरह हरा भरा और रहने लायक बना देगी। जो सुनकर अब एक रिपोर्टर उसे कहता है कि आपको सिर्फ स्पेस स्टेशन के लोगों की पड़ी है, उन लोगों का क्या जो पृथ्वी पर रह रहे हैं। दुनिया की आबादी का सिर्फ 10% हिस्सा ही स्पेस स्टेशन में रहता है और बाकी 90% लोग अब भी पृथ्वी पर रहते हैं, जो कुछ ही सालों में खत्म हो जाएंगे। लेकिन फिर भी आपको उन गरीब लोगों की जरा भी चिंता नहीं है। पर जेम्स को तो उनकी कोई परवाह नहीं थी, इसलिए वो इस बात का कोई जवाब नहीं देता। फिर हम एक स्पेस स्टेशन को देखते हैं जिससे एक सैटेलाइट टकरा जाती है। तब वहाँ Space Sweepers नाम की एक टीम आती है, जिनका काम स्पेस स्टेशन की बाहर से देखभाल करना है। तब स्पेस स्टेशन को खतरे से बचाने के बाद जब वो एक कंटेनर खोलते तो उसके अंदर उन्हें एक डोरा नाम की एक बच्ची दिखाई देती है, जिसे देखकर वो लोग हैरान हो जाते हैं। वो लोग अब उसे अपनी स्पेसशिप में लेकर आते हैं। तब जांच करने पर उन्हें ये पता चलता है कि वो डोरा कोई इंसान नहीं बल्कि एक रोबोट है, जिसे कुछ दिनों पहले आतंकवादियों ने पकड़कर उसके अंदर बॉम्ब फिट कर दिया था, ताकि उसे स्पेस स्टेशन भेजकर वहां के सभी लोगों को मार सके। जो जानकर सभी एकदम घबरा जाते हैं, इसलिए डर के मारे इधर उधर छुपना शुरू कर देते हैं। वहीं डोरा उस जगह को एक्सप्लोर करने लगती है और अब जैसी उसकी नजर एक सूखे हुए पौधे पर पड़ती वो पहले जैसा खिल जाता है, यानी कि डोरा के अंदर कुछ शक्तियां भी मौजूद है। अब ये सारे लोग डोरा का बैग चेक करते हैं, जिसमें उन्हें एक सैटेलाइट फोन मिलता है और उस फोन के कांटेक्ट में उन्हें कैंग नाम के आदमी का नंबर मिलता है, जिसे कई बार इसी फोन से कॉल किया गया था। तब वो सभी मिलकर एक प्लान बनाते हैं कि वो डोरा के बदले कैंग से पैसे की डिमांड करेंगे और अगर उसे डोरा चाहिए होगी तो वो जितने पैसे उससे मांगेंगे वो उन्हें दे देगा। इसलिए वो कैंग को फोन लगाकर डोरा के बदले उससे पैसे मांगते हैं, जिस पर वो तुरंत मान जाता है, क्योंकि जितने पैसों की उन लोगों ने डिमांड की थी उससे ज्यादा डोरा को बनाने में लग गए थे और उसे ऐसे ही छोड़कर कैंग इतने पैसे बर्बाद नहीं करना चाहता था, इसलिए वो उनकी बात मान जाता है, जो सुनकर वो सभी खुश हो जाते हैं। अब उनकी ये सारी बात जेम्स सुन लेता है, जिसे भी डोरा के बारे में पता चल गया था।
इसलिए वो अपने साथियों को उसे पकड़ने के लिए भेज देता है। वहीं इधर सारे Space Sweepers डोरा को उस जगह ले आते हैं जहां कैंग उन्हें पैसे देने वाला है, पर डोरा को देखकर वहां मौजूद सभी लोगों में अफरा तफरी मच जाती है, क्योंकि उन्हें भी पता चल चुका था कि डोरा के अंदर बॉम्ब है, इसलिए सभी वहां से भागना शुरू कर देते हैं। तभी वहां जेम्स के साथी भी आ जाते हैं जो डोरा को अपने साथ ले जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर Space Sweepers उनसे लड़ना शुरू कर देते हैं और काफी मशक्कत के बाद डोरा को अपने स्पेसशिप में ले आते हैं। दूसरी तरफ जेम्स एक मीटिंग में होता है, पर जब उसे पता चलता है कि डोरा उसके हाथ से निकल गई तो वो एकदम बौखला जाता है। साथ ही हमें यहाँ उसकी नई टेक्नोलॉजी के बारे में भी पता चलता है जिसकी मदद से वो मार्स पर पेड़ पौधे उगाना चाहता है। जिस टेक्नोलॉजी के अनुसार वहाँ की मिट्टी में ऐसे नैनोबॉट्स लगाए जाएंगे जो मार्स की मिट्टी से पेड़ पौधे बना सकती है। वहीं अब Space Sweepers डोरा का ख्याल रखना शुरू कर देते हैं, जिनमें एक फीमेल रोबोट भी शामिल होती है। लेकिन किम नाम का स्पेस स्वीपर डोरा को उतना पसंद नहीं करता, इसलिए फीमेल रोबोट डोरा को इसका कारण बताते हुए कहती है कि किम काफी समय पहले गार्ड हुआ करता था जो जबरदस्ती स्पेस स्टेशन में घुसने वाले लोगों को मारने का काम करता था। तब एक दिन हमले में एक माँ अपनी नन्ही से बच्ची को बचाते हुए मर गई और जब किम ने उस बच्ची को देखा तो उसे उस पर दया आ गई, इसलिए फिर उसने ये तय किया कि वो उस बच्ची का अपनी बेटी की तरह ख्याल रखेगा। और इसी तरह वो बच्ची थोड़ी बड़ी भी हो गई जिसका किम बहुत अच्छे से ख्याल भी रखने लगा। साथ ही उसे निर्दोष लोगों को मारना भी अच्छा नहीं लगता था जो पैसों की कमी के कारण जबरदस्ती स्पेस स्टेशन में रहने आते थे, इसलिए उसने गार्ड की नौकरी छोड़ दी, पर इससे उसके पास पैसों की कमी हो गई, इसलिए फिर वो इधर उधर भटकने पर मजबूर हो गया। पर एक दिन जब वो उस बच्ची के साथ मार्केट में घूम रहा था तभी स्पेस स्टेशन का टूटता हुआ टुकड़ा नीचे गिर गया, जिससे काफी बड़ा धमाका हुआ और उसी हड़बड़ी में वो बच्ची उससे खो गई। उसने एक डिपार्टमेंट में रिपोर्ट भी दर्ज करवाई ताकि वो बच्ची को ढूंढ सके, लेकिन बच्ची को ढूंढने के लिए उन्होंने काफी सारे पैसे की डिमांड की, जिसके बाद ही बच्ची को ढूंढा जाएगा। और अगर 3 साल के अंदर किम ने पैसे नहीं दिए तो वहां पर धमाके के कारण जो कुछ भी बर्बाद हुआ है उसे फेंक दिया जाएगा, क्योंकि अभी वो जगह सील करके रखा गया है जिसमें वो बच्ची भी शामिल हो सकती है। इसलिए फिर किम एक स्पेस स्वीपर बन गया ताकि पैसों का बंदोबस्त कर सके, और जब तक वो बच्ची नहीं मिलती तब तक वो किसी से लगाव नहीं रखना चाहता ताकि उसे भी खोने के बाद वो फिर से ना टूट जाए। दूसरी तरफ जेम्स उससे गरीबों के बारे में सवाल करने वाले रिपोर्टर से ये कहता है कि एक बार कुछ आतंकवादियों ने मेरे पूरे परिवार को मार दिया, इसलिए तब से मुझे सारे लोगों से नफरत हो गई, जिस वजह से मैं किसी भी गरीब इंसान से मतलब नहीं रखता।
बस अमीरों से रखता हूँ क्योंकि उनसे मुझे पैसे मिलते हैं, इसीलिए मैं उन्हें यहाँ रहने देता हूँ। जो इतना कहकर वो उस रिपोर्टर की भी हत्या कर देता है। दूसरी तरफ कैंग और बाकी चुपके से डोरा को चुरा कर भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन किम और बाकी उसे बचा लेते हैं। तब कैंग किम और बाकियों को बताता है कि डोरा कोई रोबोट नहीं बल्कि वो एक इंसान है जिसके पिता साइंटिस्ट थे। डोरा दरअसल एक बार काफी ज्यादा बीमार हो गई थी जिसमें उसकी जान भी जा सकती थी, इसलिए उसके पिता ने नैनोबॉट्स को उसके अंदर डाल दिया, जिससे डोरा ना सिर्फ ठीक हुई बल्कि उसके अंदर शक्तियां भी आ गए। और जब जेम्स को ये बात पता चली तो उसने डोरा का अपहरण कर लिया और उसकी शक्तियों की मदद से पूरे मार्स पर पेड़ पौधे उगाना शुरू कर दिया। जेम्स चाहता तो पृथ्वी को भी हरा भरा कर सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। साथ ही हम कोई आतंकवादी नहीं बल्कि एनवायरमेंटलिस्ट है जो पृथ्वी की रक्षा करने उसे पहले जैसा करने में लगे। पर यही चीज जेम्स को पसंद नहीं। उसने मीडिया को खरीद कर हर जगह ये फैला दिया कि हम आतंकवादी है। वहीं डोरा के अंदर बॉम्ब वाली बात भी झूठ है। वो अब आगे ये भी बताता है कि जेम्स डोरा को भी मारना चाहता है क्योंकि उसने डोरा के जरिए नैनोबॉट्स तैयार कर लिए है, इसलिए उसे अब डोरा की जरूरत नहीं है। पर उसे मारने का बस एक ही तरीका है, डोरा को 2000 डिग्री सेल्सियस पर रखना होगा, तभी वो मरेगी, जिसका भी बंदोबस्त जेम्स ने कर लिया है। उसने दरअसल एक ऐसी फैक्ट्री बनाई है जहां हाइड्रोजन बॉम्ब है और उन्हीं बॉम्ब्स के बीच में रखकर वो डोरा को विस्फोट करना चाहता है। और जैसे ही डोरा मरेगी उस बॉम्ब से निकला मलबा सीधे पृथ्वी पर गिरेगा, जिससे लाखों लोग मारे जाएंगे, जो सुनकर सभी दंग रह जाते हैं। आप ये सभी बातें कर ही रहे होते कि तभी वहाँ जेम्स के साथ ही पहुंच जाते जो सभी पर हमला कर देते, लेकिन किम और बाकी डोरा की शक्तियों की मदद से वहां से बाहर निकलने में सफल हो जाते हैं। जिसके बाद वो सभी सीधे डोरा के पिता के पास आते हैं, जो अपनी बेटी को देखकर एकदम खुश हो जाते हैं। लेकिन तभी वहाँ जेम्स अपने रोबोट के साथ आकर हमला कर देता है, जिसमें डोरा के पिता के साथ कैंग और बाकी भी मारे जाते हैं। लेकिन किम और उसके दो साथी अब भी बचे होते हैं, जिन्हें अब बंदी बनाकर जेम्स किम को काफी सारे पैसे देते हुए ये लालच देता है कि मुझे पता है कि तुम्हें इन पैसों की सख्त जरूरत है, इसलिए तुम ये पैसे रख लो और इन पैसों से उस बच्ची को ढूंढना, लेकिन इसके बदले मुझे डोरा चाहिए। तब किम उस बच्ची के लिए डोरा को उसके हवाले कर देता है, जिसे लेकर जेम्स वहां से चला जाता है। पर अब किम की इस हरकत से उसके साथी उस पर गुस्सा हो जाते हैं और उन पैसों में से एक रुपया भी लेने से मना कर देते हैं। तब किम वो सारे पैसे लेकर उस डिपार्टमेंट में जाता है और वहां जमा करके उस बच्ची को ढूंढने को कहता है। तब उसे उस बच्ची का कुछ सामान दिया जाता है, जिसमें उसने किम के लिए एक नोट लिखा था कि मेरे पिता दुनिया के सबसे अच्छे पिता है जो हमेशा लोगों की मदद करते हैं। जो पढ़कर किम को काफी बुरा लगता है कि उसे डोरा के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसलिए वो फिर से अपने साथियों के पास आकर ये कहता है कि हमें कैसे भी करके डोरा को बचाना होगा, इसलिए मेरे साथ चलो। जो सुनकर सभी खुश हो जाते और अब उसके साथ उसी फैक्ट्री में पहुंचते हैं जहां हाइड्रोजन बॉम्ब है जो सभी एक्टिवेट भी हो चुके होते हैं और उसे डीएक्टिवेट करने का उनके पास कोई रास्ता भी नहीं होता। तब उन्हें पता चलता है कि जब बॉम्ब विस्फोट होगा तो उसका असर 5000 से ज़्यादा किलोमीटर तक रहेगा और अगर वो लोग फैक्ट्री को ही पृथ्वी से दूर ले जाए तो इसके बर्बाद होने से मलबा पृथ्वी पर नहीं गिरेगा, जिससे पृथ्वी के लोग बच जाएंगे। साथ ही वो डोरा को भी किसी तरह बचा लेंगे। पर अब जैसे ही सभी फैक्ट्री को यहाँ से दूर ले जाने की कोशिश करते हैं, वहाँ जेम्स के साथ ही आकर उन पर हमला कर देते हैं। तब किम की साथी दुनिया भर के स्पेस स्वीपर से मदद मांगती है और उन्हें डोरा और किम की सारी सच्चाई बताती है। इसलिए अब सभी किम की मदद करने अपने स्पेसशिप से वहीं पहुंच जाते हैं, जिसके बाद किम और बाकी स्पेसशिप की मदद से फैक्ट्री को वहां से दूर ले जाने लगते हैं। लेकिन अब जेम्स अपने स्पेसशिप के जरिए उनके पीछे पड़ जाता है, पर तब उसे पता चलता है कि डोरा उस फैक्ट्री में है ही नहीं, उसे किम ने अपने एक साथी के साथ पहले ही वहां से दूर भेज दिया था। वहीं किम और बाकी जिस फैक्ट्री को ले जा रहे होते वो किसी भी समय विस्फोट होकर उन्हें मार सकता है, इसलिए वो अपना बलिदान देने के लिए भी तैयार होते हैं और एक दूसरे को अलविदा कहकर आगे बढ़ने लगते हैं। वहीं इधर जेम्स की स्पेसशिप उस फैक्ट्री के इतने करीब होती है कि अगर वो विस्फोट हो तो उसके साथ वो भी मारा जाएगा, पर अगले पल वो बॉम्ब विस्फोट भी हो जाते हैं, जिससे जेम्स तो मारा जाता है, लेकिन किम और बाकियों को डोरा अपनी शक्तियों से बचा लेती है। फिर डोरा पृथ्वी में आकर अपनी शक्तियों से उसे फिर से हरा भरा करना शुरू कर देती है, जिससे पृथ्वी पहले जैसे होने लगती है। जिसके बाद डोरा किम को उस बच्ची का रूप दिखाती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि उस मलबे में जो बच्ची मारी गई थी, जिसके बारे में किम को भी पता था, वो बस उस बच्ची का शव पाना चाहता था। लेकिन अब जब वो उस बच्ची का रूप डोरा के शक्तियों से देखता है तो वो एकदम खुश हो जाता है। और फिर इसी मिक्स फीलिंग के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है।
आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।